कि नमश्वार दोस्तों बात करते हैं जी अमार एर्पोर्ट इंफ्रस्रक्ट्टर की 80 रुपीज का स्टॉक हो चुका हर तीन पॉर्शन की गिरावर स्टॉक में देखने को मिली है 35 मिलियन का वॉलिम आया है स्टॉक ने पांथ सालों में बहुत अच्छा कमा के दिया है 14 लोगों ने बाइक किया उनको एक बड़ा पेंज भीले को मिल रहा है क्योंकि स्टॉक ने इतना अच्छा कमा के दिया अब लगतार गिरावर हो रहे है 95 की बाइंग है क्या करना चाहिए निकल जाना है बने रहना है होड करना है एड करना है सवाल यह भी है कि यह जो गिरा बात करें जी अमार एर्पोर्ट की उसे पहले चर्जा करते हैं बाजार की क्योंकि बाजार की गिरावर का सीधा हसल स्टॉक के उपर है पिछले दिनों जब जी अमर में खबर आया थी कि तक देयार अक्वारिं केंट पर्शन ऑफ डैली एर्पोर्ट का काफी महगा डियल पॉजिटिव बहुत ही पॉजिटिव डियल थी वहां से लगा था नाइटी टूर्पीस के आसमें स्टॉक उसमें ट्रेड कर रहा था उस समय ही अगर आपने देखा हो तो बहुत सारे लोगों ने बाई भी करा था रिजन वजीद है कि डैली एर्पोर्ट में अगर आप इ बाजार के गिरावट करते स्टॉक भी धीरे धीरे करके चला गया और आज की तीन पॉर्सिंट गिरावट के बाद या सी रूपय पर जा खरके सेटल हुआ है तो करना क्या है यहां पर गिरावट की पीछे का रीजन क्या है सबसे पहले वो तर्चा ज़रूरी है कि लगाता आज अगर आज कहीं आपको देखने को मिलेगा कि बाजार में को इस तरह की ख़बर नहीं थी बट उसके बावजूद करता है नहीं बाणापया करना अवर दोने थार यहां आज करता हू आए इस दो स्व ंशूरी हुआ ट्रह करता आभienen झाल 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 झाल